वैसे तो सर्दी का मौसम बहुत सुहावना होता है लेकिन यह मौसम जितना सुहावना होता है उतने ही स्किन के लिए परिशानी भरी होती है खास कर उन लोगों के लिए जो घर समालती है इस मौसम में स्किन बहुत जादा ड्राय हो जाती है जिसके कारण हाथ और पैर फटने लगते हैं कभी कभी तो हाथ पेरों से खून तक भी आने लगते हैं सर्दी के मौसम में हाथ थोड़ा हाड भी हो जाता है इन सभी परिशानों से छुटकारा पाने के लिए कुछ घरेलो नुसके बताएंगे जो बहुत ही आसानी से कम समय में अपने हाथों को सौप्ट बना स अच्छी तरह से पोच कर तुरंट मौस्चो राइजर लगा लें इस मौस्चो राइजर को दो मुने तक हाथों पर रब करें ताकि आप पूरी तरह से स्किन में समा जाएं आप हर बार मौस्चो राइजर लगाना ना भूलें इसके लिए हैंड बोश के साथ और अपलाई कर सके दूसरा उपाय है दो कप पानी को गरम करके उसे किसी ऐसे बोल में ले लें जिसे आप अपने हाथों को डुमों सके अले अब इस पानी में इक च्पानी अलिव लगा बेट जाएं इसे आपके हाथों की तुझा को पेहद लाव होगा और softness भी बढ़ेगी 15 मिनिट के बाद हाथों को पानी से निकाल ले और हलका हलका फूचनी के बाद ही motionizer लगा ले ऐसा रात को सुने से पहले करेंगी तो ज़्यादा फाइदा होगा आम तरपर motionizer करने वाले और स्किन के softness मढ़ाने वाले प्रोडक्ट में बादाम के तेल का इस्तेमाल किया जाता है लेकिन ऐसा आम तरपर promotion के लिहाद से बचाया जाता है जबकि ज़्यादातर प्रोडक्ट में बेहदी कम मातरा में पेट्रोलियम जली का पदार्थ इस्तेमाल किया जाता है इसलिए बहतर होगा कि बादाम एसेंस या फिर पेट्रोलियम माटेरियल बेस्ट मोस्ट राजर यूज़ करनी के वज़ाए आप किसी ट्रस्टेवल प्रैंड का बादाम तिल खरीदे और हर रोज रात को सोने से पहले इसकी कुछ बोंदे लेकर हाथों की मसाज करें इसके अलाबा घर से बाहर निकलते समय गलफ से जरूर पहने ताकि ठंडी हवा से उंगलों को बचाया जा सके बाहर जाते समय अपने बैग में मौस्ट राजर या फिर हैंड क्रीम जरूर रखें ताकि जरूरत होने पर आप इसे अपलाई कर सके आसानी से